वेल, तो गाइस कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी लोग का स्वागत है एक और ब्रांड न्यू वीडियो में।
अरे यार गाइस आपका रक्षाबंधन कैसा निकला यार बताना। हम यार वीडियो तो बना नहीं पाए यार, घर पे रिश्तेदार आए हुए थे।
भाई साहब गाइस इतना गंद पड़ा था ना घर पे इन दो दिनों में, पूछो मत। तो भाई साहब बच्चे बड़े सब भाई साहब आए थे और मिठाइयों का तो ढेर लग गया था ढेर। अभी अभी भाई साहब घर की सफ़ाई कर कर हमने वीडियो स्टार्ट की है।
अरे यार हाँ गाइस यार रक्षाबंधन में मज़ा बहुत आया यार। क्या बात है कि कितना हंसे यार, कितना खेले। आप सभी लोगों का रक्षाबंधन कैसा निकला बताना ज़रूर यार। और यार फ्रैंकलिन भैया को देखो, फ्रैंकलिन भैया के बैंक में पैसे कितने हैं वो पूछो।
अबे ठीक है यार, बार बार सबको ये बात मत बता। अब गाइस यहाँ पर रक्षाबंधन में तो खर्चा होता ही है, क्या ही कर सकते हैं। हाँ वो बात अलग है कि मैंने थोड़ा जल्दी जल्दी में सबको भाई साहब हज़ार हज़ार डॉलर दे दिए, जो कि थोड़ा ज़्यादा है, पर भाई साहब बहनें खुश रहनी चाहिए। हमारा क्या भाई साहब, पैसा तो बनता रहेगा। चल भाई साहब shinchan अब ज़्यादा मत बोल। चल यार अब तू जल्दी से भाई साहब ये बता कि आज की वीडियो में क्या करने का प्लान है तेरा।
अरे लो यार, आप पूछ ही रहे थे कि क्या करने का प्लान है और कोई घर पे भी आ गया।
भाई साहब अभी अभी तो गए हैं यार सारे रिश्तेदार, अब कौन आ गया राखी बांधने? अबे अब कोई राखी बांधने थोड़ी आया होगा यार, सबसे राखी बंधवा ली, रिश्तेदार भी खत्म हो गए, अब क्या रह गया?
अरे अरे भैया जी फ्रैंकलिन फ्रैंकलिन के घर हूँ मैं।
हाँ हाँ फ्रैंकलिन के घर हो आप।
अच्छा अच्छा ये ये आपके लिए संदेशा आया है।
क्या आया है?
आ, संदेशा जी संदेशा।
संदेशा? किसका संदेशा?
अरे रुकिए रुकिए पानी का गिलास मिलेगा?
हाँ हाँ मिल जाएगा भाई साहब पानी का गिलास। क्या करना है पानी का गिलास का? आप पहले ये संदेशा बताइए क्या लिखा है इसमें?
अरे देखिए हम बहुत दूर से आए हैं मैं बता रहा हूँ। वो आपके साथ दो और लोग भी रहते हैं उनको ऊपर बुला लीजिए। सबको साथ में संदेशा सुनाने के लिए बोला है।
सबको साथ में संदेशा बुलाने की पता नहीं भाई क्या बकवास। अबे shinchan चौप यार ऊपर आ जाओ। पता नहीं कौन भाई साहब अपने बारे में इतना सोचता है जो कि हमारे लिए संदेशे भिजवा रहा है।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया कौन है ये?
अबे मेरे को पता होता तो तुम दोनों को क्यों बुलाता। लो अंकल ये दोनों भी आ चुके हैं, बताइए अब क्या बताना है मेरे को भाई साहब।
अच्छा तो अच्छा तो आप फ्रैंकलिन, आपके साथ में वो कुत्ते का नाम shinchan होगा और वो बच्चे का नाम चॉप।
अबे उल्टा बोल दिया, वो कुत्ते का नाम चोप है और इसका नाम shinchan है।
ओ अच्छा अच्छा वो स्पेलिंग मिस्टेक होगा।
अबे यार तू काम की बात करना, तेरे को काम क्या है भाई साहब? और इन सब के नाम कैसे जानता है और मेरा नाम भी तू कैसे जानता है?
अरे वो बताता हूँ ना मैं। तो देखिए आपके लिए संदेशा भिजवाया है।
किसने भिजवाया है नाम पता कुछ तो होगा, किसने भिजवाया पता, पहले ये बता किसने भिजवाया है, नाम बता उसका नाम।
अरे ये इतना करीब आकर मत खड़े हो, शर्म आती है, थोड़ा दूर जाइए।
अबे यार क्या है यार, बता किसने भेजा है।
देखिए सर, जिसने भी भेजा है उसने अपना नाम बताने के लिए मना किया है। तो देखिए नाम तो हम नहीं बता सकते, ये एक प्राइवेट संदेशा है, इसका सिर्फ और सिर्फ मैसेज ही आपको मिलेगा।
अबे यार भाई तू जा रे, मेरे को सुनना ही नहीं है।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया सुन लो यार, क्या पता कुछ बढ़िया नोटिस भेजा हो यार।
मैं भाई साहब कर लूँ, तू लॉस सैंटोस की इतनी मदद करता है, क्या पता तेरे लिए कोई इनाम विनाम हो। अबे क्या इनाम विनाम हो भाई साहब, इतना तो पका रहा है वो अंकल। अबे अच्छा अच्छा सीधा सीधा बता नहीं रहा, बता रहा है कि भाई प्राइवेट है, नाम नहीं लेंगे जिसने भी भेजा। अबे तू करना क्या चाहता है अंकल?
अरे चलो चलो मैं सीधा पॉइंट पे आता हूँ। तो देखिए बात कुछ ऐसी है, तो जिन भाई साहब ने ये संदेशा भेजा है उनका कहना ये है।
हाँ हाँ बता उसका क्या कहना है।
तो उनका कहना है डियर फ्रैंकलिन, मैं जानता हूँ कि ये कोई बढ़िया तरीका तो नहीं है तेरे से बात करने का, पर फिर भी उम्मीद करता हूँ तू मेरी बातें समझेगा और इस पे एक्शन लेगा।
अबे भाई साहब ये क्या कैसा मैसेज है?
अरे रुके रुके, पूरा पढ़ने दीजिए ना। तो मुझे उम्मीद है कि तू ये अच्छे से पढ़ेगा और इस पे एक्शन लेगा। मैं कौन हूँ ये तो तुझे जल्दी पता लग जाएगा, पर फिलहाल तू इतना जान ले, आ, सात बजे के करीब तू मेरे को मिलेगा।
अबे क्या बकवास कर रहा है, मैं क्यों मिलूंगा उसको?
अरे सुनिए सुनिए, आगे भी लिखा है, तू मेरे को रॉक फोर्ट प्लाजा की पार्किंग में मिलेगा। और तू क्यों मिलेगा ये जानने में अगर तू इंटरेस्टेड है तो इतना जान ले कि तेरे पीछे जो दो नन्ही जान खड़ी हैं उनकी जिंदगी अब मेरे हाथों में है। तो बेहतर होगा तू मेरे को सही टाइम में मिल, नहीं तो तू बहुत पछताएगा। और नाम नहीं लिखा उसने।
अबे भाई तू क्या बकवास कर रहा है?
अरे यार फ्रैंकलिन भैया ये किस तरीके का संदेश है?
मैं भाई साहब इस पे भरोसा मत कर बे, ऐसे ही बोल रहे ये।
अबे किसने बताया तेरे को, बताइए किसने भेजा है तेरे को?
नाम नहीं लिखा।
अबे भाई साहब तेरी ऐसी तेरे तो तेरे को समझ नहीं आ रहा क्या मैं तेरे से पूछ रहा हूँ किसने भेजा, बता जल्दी से।
मैं भाई साहब उसको मारेगा तो वो कैसे बताएगा?
अबे उसकी बात तो सुन ले, वो क्या कह रहा है। मिलू मैं तुमको है पूरे सात बजे, मैं नहीं आने वाला सात बजे, करना है जो कर लेना। इनको मारोगे भाई साहब, हाथ लगाना इनको, हड्डियां तोड़कर भाई साहब हाथ में पकड़ा दूंगा, हाथ में। आ जाते हैं यहाँ पे।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया आपने तो उसको मार ही डाला।
अबे भाई तू उसकी बात सुन रहा था, कैसे बोल रहा था सात बजे मिलना नहीं तो वो तेरे को नहीं छोड़ेगा। अबे ऐसे कैसे, तेरे को हाथ तो लगाए कोई।
भाई भाई सब कलुए बे, चल छोड़ बे, ऐसे ही कोई मजे ले रहा होगा।
अबे फिर भी यार चुप, मजे की भी कोई हद होती है, कितना बंदा मजे ले लेगा किसी के। भाई साहब ऐसी बातें कौन करता है? दो नन्ही जाने तेरे घर पे हैं, उनको मार डालूंगा। भाई साहब तुम दोनों को कोई हाथ भी नहीं लगा सकता मेरे होते हुए।
भाई साहब कलुए तेरे बारे में तो मेरे को पता है।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया टेंशन मत लो यार, आप सात बजे कोई रॉक फोर्ट प्लाजा के पास नहीं जाओगे यार, हम आपको नहीं जाने देंगे।
अबे हाँ हाँ मैं जाने भी नहीं वाला, ऐसे ही मुझे परेशान कर रहा होगा कोई। ऐसे कैसे भाई साहब मैं चले जाऊंगा। हाँ भाई साहब इतना गाइस यहाँ पर बताओ कौन यार यहाँ पर धमकी देता है ऐसी वैसी, मैं तो नहीं डरने वाला इन धमकियों से।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया टेंशन मत लो यार, कोई कुछ नहीं करेगा, मेरे को पता है।
भाई साहब हाँ बे, इतना मत सोच किसी के बारे में, ये पक्का भाई साहब कोई बंदा है जो कि जाल बिछा रहा है। तेरे भाई साहब इतने ज्यादा दुश्मन जो हैं।
अबे यार पर गाइस ये कौन सा दुश्मन हो सकता है, मेरे से रहा नहीं जा रहा। मन तो कर रहा है कि गाइस यहाँ पर सात बजे सच में रॉक फोर्ट प्लाजा की पार्किंग में जाकर इसको मिल ही लूं और देखूं भाई साहब इतना भद्दा यहाँ पर संदेश कौन भेजता है।
अरे नहीं यार आप नहीं जाने वाले यार, अगर आप ऐसा करोगे तो आपकी जान को खतरा है।
भाई साहब हाँ कलुए तू कहीं नहीं जाएगा।
अबे हाँ गाइस यार सही कह रहे हैं ये दोनों। चलो छोड़ो भाई साहब हम नहीं जाने वाले। हम गाइस यहाँ पर क्या कर रहे थे, चलो वो काम करते हैं। ऐसे भाई साहब सारा मूड खराब कर दिया आकर गाइस, पता नहीं कैसे कैसे मुझे लेटर भेज रहे हैं लोग आजकल। बाकी गाइस यहाँ पर चलो यार थोड़ा बहुत यहाँ पर खाना वाना तो खा ले, दोपहर का भाई साहब आराम करते हैं थोड़ा बहुत।
भाई साहब हाँ भी टेंशन मत ले, सब सही हो जाएगा।
अबे हाँ कोई बात नहीं। बाकी गाइस इसने जिस बंदे को भेजा था उसको उसकी तो मैंने वाट लगाई दी, इससे गाइस उसको पता लग गया होगा कि मेरे साथ पंगा मत ले।
अरे हाँ यार आपने उसको मारकर यार उनको दिखा दिया है कि आप किसी से नहीं डरते।
अबे बिल्कुल बिल्कुल चला जा, खाना खाते हैं।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया क्या सोच रहे हो यार?
भाई साहब तू कब का फोन में घुसा हुआ है यार, क्या हो गया तेरे को?
अबे कुछ नहीं कुछ नहीं, वैसे ही मैं तो टाइम देख रहा था, सात बज गए।
भाई साहब तेरे को बोला तो है भूल जा उसके बारे में, नहीं जाने वाला तू कहीं पे भी।
अरे यार हाँ फ्रैंकलिन भैया आप कहीं नहीं जाने वाले यार, छोड़ो यार, सात बज गए बज गए यार, हम क्या करते हैं, हम चेस खेलते हैं।
अरे हाँ हाँ तुम खेलो भाई साहब, मेरा थोड़ा सा मतलब कमरे में बैठने का मन है, थोड़ा टीवी देखने का, बाकी मैं वो देखता हूँ, तुम दोनों खेलो ना थोड़ा देर।
भाई साहब ठीक है भाई चल shinchan भाई साहब खेले बे, नीचे आ गया मैं भाई साहब।
अरे यार आजा आजा चोप, अगर हिम्मत है तो पकड़ कर तो दिखा।
भाई साहब रुक भी, अभी तेरे को पकड़ता हूँ भाई साहब, एक बार तू नीचे तो चल, तेरे को पकड़कर मैं दिखाऊंगा।
अरे बस कर यार, कभी तू मुझे पकड़म पकड़ाई में पकड़ भी पाया है? अरे यार कभी नहीं, देखना ऐसे घर पे घूमूंगा ऐसे घूमूंगा तेरे को पता भी नहीं लगेगा।
अबे यार गाइस यहाँ पर सात से भी ऊपर टाइम हो चुका है और अभी तक गाइज मैं छत पे ही हूँ। और अगर आप सोच रहे हो कि भाई साहब मेरे को हो क्या गया है, तो गाइज बात कुछ ऐसी है कि मैं सोच रहा हूँ कि अगर गाइज वो बंदा जो भी बता रहा था अगर उसकी बात में एक परसेंट भी सच्चाई हुई और गाइज अगर मैं ना गया और गाइज अगर उन्होंने सच में shinchan और चोप को मारने की कोशिश की तो भाई साहब मैं क्या करूंगा यार। नहीं यार ये मैं नहीं होने दे सकता यार, गाइज यार नहीं होने दे सकता मैं ये। चालीस मिनट ऊपर हो चुके हैं, क्या वो होंगे अभी तक वहां पे? अबे यार गाइस छोड़ो यार, मैं तो कहता हूँ एक बार उनको मिल ही आते हैं, साथ में देख लेंगे कि भाई साहब वो कौन है। एक बार गाइस उसको भाई साहब अपनी इस गोली से मैं मार दूं ना, उसके बाद मुझे बिल्कुल भी टेंशन नहीं होगी, बिकॉज मेन बंदा जब मर जाता है उसके बाद उसके जो चेले होते हैं वो कुछ नहीं कर पाते। तो यार गाइस मुझे लगता है कि मुझे जाना चाहिए यार इससे पहले पहले कि कुछ बुरा हो जाए और गाइस यहाँ पर बाद में मैं खुद को ब्लेम करूं कि मैंने क्यों भाई साहब उस वक्त गया नहीं था मैं। तो गाइस चलो यार यहाँ पर चलते हैं। सुबह से भाई साहब ये अंकल भी यहीं पे गिरा हुआ है, तो यार गाइस यहाँ पर एक बार जाकर देख ही लेते हैं कि भाई साहब वो लोग चाहते क्या हैं। कम से कम गाइस यहाँ पर shinchan और चोप को तो वो कुछ नहीं कहेंगे ना। तो गाइस चलो यार चलता हूँ भाई साहब, बस गाइस इन दोनों को पता नहीं लगने दूंगा। हमने गाइस सिर्फ और सिर्फ रॉकफोर्ट प्लाजा के यहाँ पर पार्किंग में जाना है, बाकी गाइस काम हो ही जाएगा। तो भाई साहब चलो यार चलते हैं यार। मैं तो गाइस यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक रीजन के लिए जा रहा हूँ कि वो लोग shinchan और चोप को कुछ ना कर दें। बाकी एक बार भाई साहब मेरे हाथ में आ गए तो भाई मैं उनको बताता हूँ कि वो है भाई साहब मैं कौन हूँ और वो कौन है, क्योंकि उनको शायद पता नहीं यार मेरे बारे में भाई साहब जो ऐसे ऐसे चीजें मेरे घर पे भिजवा रहे हैं। तो यार चलो गाइस जल्दी से रॉकफोर्ट प्लाजा चलते हैं, बस पास ही में है गाइस। अगर हम यहाँ पर सीधा सीधा जाएंगे उसके बाद गाइस यहाँ पर एक बड़ी सी बिल्डिंग नीचे आगे आ जाएगी, वो गाइस उसी की है रॉकफोर्ट प्लाजा की, मुझे याद है। चलो गाइस यहाँ पर जल्दी से वहीं पे चलते हैं।
भाई साहब shinchan बात तो सुन यार मेरी।
अरे हाँ यार क्या हुआ, इतना चिल्ला चिल्ला कर क्यों आ रहा है?
भाई साहब कलुए को कहीं पे देखा तूने?
अरे हाँ यार वो तो ऊपर टीवी देख रहे थे, मुझे लगता है यार खाना बनाने लग गए होंगे यार, आज रात को पनीर बनना है।
मैं भाई साहब shinchan तू किस दुनिया में जी रहा है बे? मैं मैं पूरे घर के चक्कर लगा चुका हूँ, मुझे कहीं नहीं दिखा वो।
अरे यार क्या बात कर रहा है?
भाई साहब और क्या, मैं मेरे को तो डर लग रहा है कहीं वो सच में उनके पास तो नहीं चला गया।
अरे यार नहीं यार, उनको हमने मना किया था यार, वो हमारी चिंता क्यों करते हैं इतनी ज्यादा। अरे हमको कुछ नहीं होगा यार, ये तो एक चाल होती है।
अगर वो फंस गए उस चाल में तो यार, अरे यार देख यार, अरे यार फ्रैंकलिन भैया का मोटरसाइकिल भी नहीं खड़ा है यार।
भाई साहब मेरे को डर लग रहा है बे।
अरे यार ये फ्रैंकलिन भैया को कौन समझाए यार, ऐसे नहीं जाना चाहिए था उन्हें। पता नहीं यार वो लोग कौन होंगे। अरे ये अंकल भी मर गया यार, नहीं तो इसी से पूछ लेते। अरे अंकल उठ जाओ यार।
भाई साहब ये नहीं उठने वाला, मेरे को तो भाई साहब कलुए की चिंता हो रही है।
अरे टेंशन मत ले यार, आते ही होंगे, मेरे को पता है। अगर वो गए हैं तो यार गोलियां वोलियां तो लेकर गए होंगे। हमें यार वेट करनी चाहिए, वो जल्दी ही आ जाएंगे।
भाई साहब सही कह रहा है बे तू, ऐसे कैसे कोई उसको हाथ भी लगा लेगा।
तो गाइज यहाँ पर ये रहा रॉकफोर्ट प्लाजा। तो गाइज यहाँ पर मैं आ चुका हूँ। तो गाइज इसकी पार्किंग गाइज वहीं पे होगी। आ, पार्किंग गाइज इसकी शायद आ रही ये रही गाइज, यहाँ से इसकी पार्किंग होती है, देख सकते हो। और भाई साहब ध्यान से देख के। तो गाइज यहाँ पर मैं पार्किंग में घुस चुका हूँ। देखते हैं भाई साहब कौन वो बंदा था। अबे यहाँ पर तो गाइज कोई भी नहीं है। बाकी पता नहीं गाइज उसने कहाँ पर बुलाया होगा। मैं जल्दी से अपनी बाइक को यहाँ पर खड़ी कर देता हूँ और गाइज यहाँ पर वेट करते हैं उसकी। बाकी गाइज ये दरवाजे वरवाजे खुलते हैं क्या? अबे नहीं गाइज ये तो खुलते नहीं। तो गाइज इसके अंदर भी नहीं होगा वो। अबे भाई साहब मैं तो आ चुका हूँ, कहीं वो चले तो नहीं गए। गाइस टाइम तो गाइस यहाँ पर पहले सात से ऊपर हो गया था। अगर गाइस वो चले गए हुए तो यार यहाँ पर गलती मेरी नहीं होने वाली। बाकी गाइस इसके ऊपर भी है क्या पार्किंग? मेरे को तो नहीं लगता गाइस ऊपर कोई पार्किंग होने वाली है। मेरे को तो यही लगता है कि भाई साहब मुझे यहीं पर करना चाहिए थोड़ी देर के लिए। अबे यार गाइस वो जल्दी आ जाए यार। बाकी गाइस ये एरिया भी भाई साहब बहुत ही ज्यादा सुनसान सा एरिया है। मुझे गाइस अपनी गन भी बाहर निकाल ही लेनी चाहिए, बिकॉज मुझे नहीं लगता भाई साहब यहाँ पर मैं बिल्कुल भी सेफ होऊंगा। अबे भैया तू जो भी है बाहर को आ जा, तूने जो बोला था वो मैंने किया। मैं तेरे पास आ चुका हूँ तेरे से मिलने। अब shinchan और चॉप को तू कुछ नहीं कहेगा, ठीक है ना? ये ले खड़ा हूं मैं, जल्दी आ भाई साहब। कहाँ है, कहाँ छुपा है तू? तुझे क्या लगा था मैं डर जाऊंगा तेरी धमकी से यहाँ पर आऊंगा नहीं? ये देख भाई साहब यहाँ पर खड़ा हूँ, बता क्या करेगा। गाइस लोगों को देख लो भाई साहब, बोल इतनी इतनी बड़ी बातें देते हैं पर कभी गाइस यहाँ पर आने की वो जरूरत ही नहीं करते। ऐसे लोगों से गाइस मुझे सख्त नफरत है भाई साहब। काम गाइस इनसे कुछ नहीं होता भाई साहब, बस इनसे बातें जितनी मर्जी करवा लो, जिसकी बात करनी है उसकी करवा लो, जैसी बात करनी है वैसी करवा लो। बट गाइस असली में ऐसे बंदों से कुछ नहीं होता, अगर मैं आपको सच में बताऊं।
मैं भाई साहब shinchan तेरे को रास्ता सच में पता है?
अरे यार हाँ तू टेंशन मत ले यार, मेरे को सारा रास्ता पता है यार। मेरा दिल धक धक कर रहा है यार, मुझे लगता है हमें जाना चाहिए।
भाई साहब टेंशन मत ले बे, कलुआ जल्दी आ जाएगा।
अरे यार पर मेरे को ऐसा लग रहा है कि यार बहुत कुछ बुरा हो सकता है, क्योंकि फ्रैंकलिन भैया को जिस हिसाब से धमकी आई थी उस हिसाब से क्या पता वो कितने लोग हो या फिर कैसा हो।
भाई साहब यार ये तो बहुत ही गलत बात है।
अरे यार कोई बात नहीं यार, ज्यादा अभी अंधेरा नहीं हुआ है यार, जल्दी से चलते हैं। मुझे भी पता है यार वो जगह कहाँ पर है।
भाई साहब ये हुई ना बात, भाई साहब रास्ते हमेशा पता होने चाहिए जिंदगी में।
अरे यार हाँ मेरे को रास्ते तो पता है यार, ये देखा आ भी गया।
अरे यार गाइस वीडियो को लाइक कर दो यार जल्दी से, ताकि फ्रैंकलिन भैया सही सलामत हो यार।
भाई साहब हाँ भाई यही है ना उसकी पार्किंग।
अरे यार हाँ पार्किंग तो यही है।
भाई साहब फिर जल्दी से ऐसा कर कि जल्दी गाड़ी अंदर डाल।
अरे यार हाँ मैंने गाड़ी तो अंदर डाल दी। अरे यार ये देख यही है उसकी पार्किंग।
भाई साहब कलुए कहाँ है बे?
अरे यार यहाँ पर तो कोई भी नहीं है यार, मुझे लगता है कहीं और गए होंगे।
भाई साहब नहीं यार यहीं कहीं गए हो सकते हैं।
अरे यार ये देख यार यहाँ पर खून गिरा हुआ है।
भाई साहब ये खून किसका है बे?
अरे यार चोप मेरे को लगता है हमारा शक सही निकला यार, यहाँ पे बहुत ही तगड़ी लड़ाई हुई है।
भाई साहब अगर कलुआ यहाँ पर नहीं है इसका मतलब क्या होगा?
अरे यार इसका मतलब यही होगा यार कि यार वो फ्रैंकलिन भैया को जख्मी कर कर ले गए हैं।
भाई साहब लगता है गोली वोली चली होगी।
अरे यार हाँ यार, अरे फ्रैंकलिन भैया को मना किया था यार ऐसे मत करो, अब यार नई दिक्कत आ गई है, अब क्या करेंगे। अरे मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा, कहाँ जाऊंगा क्या करूंगा यार।
भाई साहब shinchan बात तो पूरे तरीके से यही है कि बे बहुत ही ज्यादा बुरी लड़ाई हुई होगी।
अरे यार हाँ यार पता नहीं क्या हुआ होगा।
भाई साहब चल बे तू टेंशन मत ले, सब ठीक हो जाएगा।
अरे यार मैं तो ये सोच रहा हूँ कि यार ये सब कौन कर रहा है यार और क्यों कर रहा है। अरे कुछ तो करना पड़ेगा गाइस यार।
मैं भाई साहब ये सब ठीक करने के लिए अब हमें जरूरत पड़ेगी हमारी दोस्तों की।
अरे यार हाँ हमें अपने दोस्तों की जरूरत पड़ेगी यार। चल यार माइकल अंकल को फोन करते हैं।
भाई साहब माइकल अंकल को फ़ोन करेंगे और मुझे लगता है कि भाई ड्राइवर को भी फ़ोन लगाना पड़ेगा और लमार को भी बता देंगे।
अरे यार हाँ कुछ तो करना पड़ेगा यार, फ्रैंकलिन भैया को वापस जो लेकर आना है, पता नहीं कहाँ लेकर गए होंगे वो लोग। अरे वो लोग कौन है, क्या चाहते हैं, क्यों किया है। अरे यार मेरे पास तो बहुत सारे सवाल है यार, मैं तो ऐसे ही लोटपोट हो जाऊंगा सोच सोच के।
भाई साहब सवाल तो सबके पास है, तू टेंशन मत ले। गाइस यार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और भाई साहब सब्सक्राइब कर दो चैनल को अगर आप सभी लोग अगला पार्ट चाहते हो इस वीडियो का।
अरे यार हाँ गाइस, क्योंकि यार अब हमें भी घर जाकर यार सबसे पहले यहाँ पर सबको बात के बारे में बताना होगा और सभी बंदे इकट्ठे करने होंगे, फिर यार हम इस मिस्ट्री को सॉल्व करेंगे यार कि ये हुआ क्या है सब कुछ। और यार फ्रैंकलिन भैया कहाँ है यार। तो यार गाइस अगर आपको सेकंड पार्ट चाहिए तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब मारना। जितनी जल्दी यार इस वीडियो पे लाइक होंगे उतनी जल्दी मैं नेक्स्ट पार्ट लेकर आऊंगा।
भाई साहब बिल्कुल लाइक कर दियो भाई साहब जल्दी से वीडियो को, चैनल को कर दियो सब्सक्राइब। मिलते हैं गाइस आपसे अपनी अगली वीडियो में।
अरे यार गाइस तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम।
बाय बाय साहब, टाटा बे।